नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका शारदा संस्कृत पाठ्यपुस्तक Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 13 का पार्ट 1 लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई है। ईश्वरस्य महत्ता। शारदा बुक की प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर अपने चैप्टर्स देख सकते हैं। पार्ट 1 में आज पार्ट का आधा हिस्सा अपलोड होगा और बाकी हिस्सा पार्ट 2 में, क्योंकि चैप्टर बहुत बड़ा है। ठीक है, तो ईश्वर की महत्ता को समझते हैं। चैप्टर समझ में आए तो लाइक का बटन दबाना है आपको और दोस्तों के साथ शेयर करना है, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। तो पाठ शुरू करती हूं बच्चों। पूरा विजयनगर साम्राज्य, प्राचीन काल में विजयनगर साम्राज्य में राजा यानी कि नृपस्य राजा कृष्णदेव रायस्य शासनमासीत, कृष्णदेव राय का शासन था। स अति विनम्र, वह अति विनम्र यानी कि बहुत विनम्र, दयालु और प्रकृति प्रेमी आसीत मतलब था। तस्य राजसभायाम, उसकी राजसभा में सर्वदा हमेशा विदुषाम विद्वानों का आदरम सत्कारम च भवता स्म, आदर और सत्कार होता था। ठीक है, तस्य उसके परामर्शदाता सलाहकार तेनालीराम है, तेनालीराम अपि भी अति विद्वान पुरुष आसीत, बहुत पढ़े लिखे विद्वान पुरुष थे। अस्य भार्या इनकी पत्नी अपि भी विदुषी महिला आसीत, विदुषी महिला थी। एकदा नृपस्य, एक बार, नृपस्य होता है राजा के, मनसी होता है मन में, त्रय प्रश्न, त्रय प्रश्न आगच्छन, तीन प्रश्न आए। सैतान प्रश्नान, वह उन प्रश्नों के विषय, विषय में चिंतित्वा सोचकर अति व्याकुलो अभवत, बहुत व्याकुल हो गया। एकदा एक बार राजसभायाम राजसभा में तेनालीराम नृपम, तेनालीराम ने राजा की चिंताया कारणम अपृच्छत, चिंता का कारण पूछा। एक बार राजसभा में तेनालीराम ने राजा की चिंता का कारण पूछा। राजा अवदत, राजा बोला, मम मनसी मेरे मन में त्रय प्रश्न संति, तीन प्रश्न है। किम त्वम क्या तुम, मम प्रश्नानाम मेरे प्रश्नों का उत्तरम दास्यसि उत्तर दोगे। तेनालीराम है अकथयत, तेनालीराम ने कहा, अहम प्रयत्नम करिष्यामि, मैं प्रयत्न करूंगा। कृपया भवान प्रश्नान वदतु, कृपया भवान होता है आप, प्रश्न बोलें। ठीक है, आज्ञा देनी है इसलिए लोट लगा लगा हुआ है वदतु। राजा अवदत, राजा बोला, मम प्रथम प्रश्नो अस्ति, मेरा पहला प्रश्न है, ईश्वर कुत्र अस्ति, ईश्वर कहाँ है, तस्य दर्शनम कथम भवितुम शक्यते, उनके दर्शन कैसे हो सकते हैं। तो इसका रिटर्न अनुवाद आपको पार्ट 2 में भी मिलेगा, और अगर अनुवाद में कोई चीज आपको लगता है कि नहीं ऐसा बोला गया वीडियो में, तो आप वीडियो को ध्यान से सुन सकते हैं, क्योंकि कई बार जब हम अनुवाद लिखते हैं ना तो उसमें कभी मिस्टेक हो भी जाती है। राजा अवदत, राजा बोला, मम प्रथम प्रश्नो अस्ति, जैसे कि मैंने आपको बताया मेरा पहला प्रश्न है ईश्वर कहाँ है, उसके दर्शन कैसे हो सकते हैं। मम द्वितीय प्रश्नो वर्तते, मेरा दूसरा प्रश्न है, स कुत्र पश्यति, वह कहाँ देखता है। तस्य अति कृपा कस्मिन् भवति, उसकी अति कृपा, बहुत अधिक कृपा कब होती है, कस्मिन् किस पर होती है, ठीक है। एवं मम तृतीय प्रश्न है, इसी प्रकार मेरा तीसरा प्रश्न, स किम किम कर्तुम शक्यते, वह क्या क्या कर सकता है, अधुना स किम करोति, अब वह क्या करता है। एतान प्रश्नान, इन प्रश्नों को श्रुत्वा सुनकर, तेनाली रामो अपि, तेनाली राम भी चिंतितो अभवत, चिंतित हो गए, सोचने लगे। स नृप, स नृपम अकथयत, उन्होंने राजा से कहा, श्वः चिंतित्वा, कल सोचकर, भवतः आपके प्रश्नानाम उत्तराणि दास्यामि इति, प्रश्नों के उत्तर दूंगा। तदा नृपम, तब राजा को प्रणम्य, प्रणाम करके, स स्वगृहम प्रति अचलत, वह अपने घर की ओर चल दिया। गृहम आगतम, घर आकर, तम उसे, व्याकुलम दृष्ट्वा, व्याकुल देखकर, तस्य भार्या, उसकी पत्नी ने, तम चिंताया कारणम अपृच्छत, उसकी चिंता का कारण पूछा। होता ही है ना, जब घर पे कोई अपसेट आता है उसकी शक्ल पर दिख जाता है कि अपसेट है कोई इंसान, तो इसी तरह उसकी पत्नी ने भी पढ़ लिया कि आज पति जो है वो थोड़ा अपसेट दिखाई दे रहा है, तो उन वजह पूछी उसने। स राजसभाया सर्वम वृतांतम अकथयत, उसने राजसभा का सारा वृतांत कहा, ठीक है। तम श्रुत्वा, उसे सुनकर, सा अवदत, वह बोली, श्वः कल, अहम मैं, नृपस्य प्रश्नानाम, राजा के प्रश्नों का उत्तरम दास्यामि, उत्तर दूंगी। अतः चिंताम त्यक्त्वा भोजनम कुरु, अतः चिंता छोड़कर भोजन करो, जब भोजन कीजिए। अन्यदु, दूसरे दिन, तेनालीराम है, तेनालीराम स्वभार्या सह, अपनी पत्नी के साथ, राजभवनम अगच्छत, राजभवन आया। नृपम प्रणम्य स अवदत, राजा को प्रणाम करके वह बोला, मम भार्या भवतः प्रश्नानाम उत्तराणि दास्यति, मेरी पत्नी आपके प्रश्नों का उत्तर देगी। नृपस्य आज्ञां प्राप्य, राजा की आज्ञा पाकर, तम च प्रणम्य, और उन्हें प्रणाम कर, तेनालीरामस्य भार्या नृपम अवदत, तेनालीराम की पत्नी ने राजा से बोला, कृपया कसिमच्चित पात्रे किंचित दुग्धम मह्यम यश, कृपया मुझे किसी बर्तन में कुछ दूध दीजिए। नृपस्य आदेशानुसार, राजा के आदेश अनुसार, सेवक है नौकर या सेवक ने, तस्यै दुग्धम अयशत, उसे दूध दिया। दुग्ध पात्रम, दूध का पात्र, गृहीत्वा ग्रहण कर, सा नृपम अवदत, उसने राजा से बोला, असिमन पात्रे, इस पात्र में, भवान किम पश्यति, आप क्या देखते हैं। आगे बढ़ते हैं।
राजा अवदत, राजा ने बोला, केवलम दुग्धम एव, केवल दूध ही, दुग्धम प्लस एव से बना है दुग्धम एव, केवल दूध ही। सा अवदत, वह बोली, दुग्धे किम पश्यसि, दूध में क्या देखे, देखते हैं? राजा अवदत, राजा बोला, किंचिदपि ना, कुछ भी नहीं। सा अवदत, अब सा यहाँ पर बहुवचन का लगा हुआ है, सॉरी स्त्रीलिंग का लगा हुआ है, इसलिए सा के साथ आ की मात्रा है। वह बोली, परम अहम तु दुग्धे नवनीतम नवनीतम अपि पश्यामि, परंतु मैं तो दूध में मक्खन भी देखती हूँ। नवनीतम मतलब मक्खन, दुग्धे मतलब दूध में, परंतु मैं तो दूध में मक्खन भी देखती हूँ। यथा दुग्धे नवनीतम भवति, कहता है जैसे दूध में मक्खन होता है, तथा वैसे ही या उसी प्रकार संसारस्य प्रत्येकम कणम ईश्वरो अस्ति, संसार के प्रत्येक कण में ईश्वर है। यथा दुग्धम मंथनम कृत्वा, जैसे दूध मथकर नवनीतम वयम प्राप्नुमः, हम सब मक्खन प्राप्त करते हैं, नवनीतम मतलब मक्खन, तथैव उसी प्रकार वेदांतस्य निरंतरम पठम, वेदांतस्य मतलब वेदों को निरंतर पढ़कर, श्रवणम मननम च सुनकर और मनन कर, परोपकारस्य भावना, परोपकार की भावना से, वयम हम, संसारस्य प्रत्येक जीवे, संसार के प्रत्येक जीव, प्रत्येकम अंशम और प्रत्येक अंश में ईश्वरस्य अनुभवम, ईश्वर का अनुभव कर्तुम शक्नुमः, कर सकते हैं, तस्य दर्शनम अपि कर्तुम शक्नुमः, उनके दर्शन भी कर सकते हैं। हे राजन, एतदेव, हे राजन, एतदेव त्व प्रथमस्य प्रश्नस्य उत्तरम अस्ति, कि हे राजा, हे राजन, यही तुम्हारे प्रथम प्रश्न का उत्तर है। इति श्रुत्वा, यह सुनकर राजा चकितो अभवत, राजा हैरान हो गया। तत्पश्चात उसके बाद सा एकम, उसने एक तैल युक्तम, तेल से भरा हुआ, दीपकम अयाचत, दीपक मांगा। तो आज हम पाठ को बस यहीं तक पढ़ेंगे, यहीं तक समझेंगे और यहीं तक सुनेंगे। अब अभ्यास कार्य में पहला प्रश्न बच्चों आपके सामने आ रहा है, जैसे कि मैंने आपको पैराग्राफ पढ़ाया है जितना, तो अब सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन है, जैसे एक पदेन उत्तरत, यानी कि एक पद में उत्तर दीजिए। अब आपके सामने जो प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर जो है वो आपको वन बाय वन करके देने हैं। जैसे पहला पूछा है, विजयनगर में, विजयनगर में किस राजा का शासन था? तो अभी तक आपने पढ़ ही लिया है कि कृष्णदेव राय का, तो आप क्या लिखेंगे? कृष्ण देव, आगे रायस्य लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन कस्य में पूछा गया है, तो कृष्णदेव रायस्य, ओके। उसी प्रकार पूछा है तेनालीराम की पत्नी जो थी वो कैसी थी? तो तेनालीराम की पत्नी तो विदुषी थी, पढ़ी लिखी थी ना, इसलिए हम आंसर देंगे विदुषी।
ओके, उसके बाद पूछा गया है राजा ने अपना आसन किसे दिया? विदुषी महिला को। तो विदुषी इसी प्रकार से लिखा रहने देना तीसरे उत्तर में, ऐसे योजक चिन्ह लगाकर आप लिखेंगे महिलाया, महिला यही, महिलाई, ठीक है। उसके बाद है हमारा प्रत्येक कार्य कौन देखता है? तो ईश्वर देखता है, तो ईश्वर के आगे विसर्ग लगा देंगे। दुग्धे किम भवति, दूध से क्या, दूध में क्या होता है? मक्खन होता है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे नवनीतम, बस फिनिश, नवनीतम। अब पार्ट टू में आपको सारी एक्सरसाइज और बचा हुआ पाठ समझाएंगे और साथ में रिटर्न अनुवाद भी देंगे। Okay students, take care, good bye.